अब आपको यह विल्ट आपकोश्राइब तो अब आपको जो लास्ट पार्ट है इसमे अग्रिकल्चर के बारे में एक्स्प्रेम कर लिए अब अग्रिकल्चर क्या होता है प्लांट्स विचार ग्रॉण इन लाइट एरिया फोर फूर और अदर यूज अर्कॉल कॉप प्लांट्स को वोलते हैं वसल को कि जो हम एक बड़े एरिया में किसी प्लांट को ग्रो करना तो किसी फूर या तो फूर के लिए किसी अधर पर्पर्स के लिए उसको बोलते हैं sau जब्रक्राइब्स अध्रव नियूस के लिए कि उसको बोलते हैं और इटला us cape कां बल्य इंडिया अग्राइट निया का तरून कि आपर नी क्या बोलते हैं कि रभी ग्रॉप समाण क्रेव क्रॉब को नाथ कॉल्य बोलते हैं क्रॉप को गौरिए तो इसलिए जो विट होता है ग्राम वाग धर सब्सक्राइब देखें वेरिस स्टेजीज इन एग्रिकलचर अग्रिकल्चर के लिए बहुत सारी जो स्टेजीज होती है थो सब्से पहले प्लागिंग करने प sleek dit प्लागिंग क्या होती है दा प्रासेस ऐंच्छ लूूजनिंग अप्ड़ फिरू क्रावि में क्मा को बंद्र प्लागिंग कि डिरू면 सब्सक्राइब साफ़ पोट इन से बाद आपी जैसे ौस ए ना परीफ सेजरें सेटने बोसे做 Film भॉरी यह भाद सेथ 여러분들 को प्रिपैर करें इन उप हा सविक्षडें आप जोसे करें देख्छंक और ने लेधिches इए सेट्स सोहे बाद सेट्रव हाथ से बिल नः कर सकते हैं या फिर क्स शीर जाली प्रआप्ट में जाते हैं। उसके बाद मेरा केहांच सब्सक्राइब सब्सक्राइब फिर िधेंदストAG कर रहा है जो इसको करकर रहे लुसी का लग नो स्टेड्टि नर्श tapa कर रहा है एस की और उन्हेंट स्वाइल पंड़ेlier मैनियॉर और फर्टिलाइजर आर अड़ि डैडि तो इंपूर अजिए गवाध नियुटेंट्स वेस्ट वाइल फरिटिलायजर आर मेड फ्रॉम कैमिकल्स लाई नाइट्रोजिन फसफर होता है वह यूजम बनागा होता है अम्यमाल प्लांटो paradox होता है उससे बनता है मैंनल्स जो यूच्यों और बोना पड़ेगा फिर उसके बाद हमें अगर उसमें मैंनी और फर्टिलाइजर डालना पड़ेगा और उसमें पानी भी डालना पड़ेगा तो इरिगेशन इस दा सप्लाइफ वाटर तो दॉप इन फेल्ड फ्रॉम वेल एंड कैनल्स थ्रू चैनल्स एंड इस्पारिकल इन सबसे करना पड़ता है इरिगेशन इस दन बाई यूजिंग आनिमल्स लाइक बुलक्स और यूजिंग पंस देखो जो इरिगेशन होती है वह बुलक्स से भी कर सकते हैं या फिर पंस वगेरा से किया जाता है जैसे कि यह दिख रहा है आपको उसके बाद है प्रोटेक प्रोटेक्ट करना है तो उसको प्रोटेक्ट करना है इंसेक्ट से पेस्ट वगेरा से तो पेस्टीसाइड्स आर स्पीड अंदर क्रॉप एस प्रिवेंटिव मेजर्स तो देखो अगर हमारे जो क्रॉप है उसमें पेस्ट से हमें कंट्रॉल करना है तो हमें उसके अंदर करना पड़ेगा जैसे कर रहा है जिससे कि हमारे जो क्रॉप है वो प्रिवेंट हो जाए प्रोटेक्ट हो जाए नेक्स देखें हार्वेस्टिंग अब हार्वेस्टिंग किसको बोलते हैं तो इसको बोलते हैं हार्वेस्टिंग तो देखें हार्वेस्टिंग में क्या करना है once the crop ripen they are cut and collected देखो जब एक बार हमारी जो फसल है वो पक जाती है राइपन किसको बोलते हैं पकना तो फिर उसके बाद उसको क्या किया जाते हैं कट किया जाते हैं चीक है और उसको collect किया जाते हैं इकथा इस प्रॉसेस इस नोन और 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 मशीन देखो जो हार्वेस्टिंग होती है जो कटाई होती है वह हाथ से भी काट सकते हैं जैसे कि आपको पिक्चर में दिख रहा है या फिर मशीन से भी ठीक है फिन नेक्स देखिए विनोविंगikes को बोलते हैं कि जो हमारा जोग कॉथ होती है उसमें कुछ चाफ होता है कुछ पूराली वगरा हस्क वगरा पढ़ा रहता है तो उसमें हमें seed में से separate करना है उस husk को चाफ को तो उसको बोलते हैं विनो मिंग जो तो युद को बहुते हैं से बाद है अब जो हमारे फसल जो बिल्कुल रैडी होगे अब इसको इस प्रिपलेज करना है के ग्रेंज अर्ड ड्राइट कम्प्लीट्री और फिर उनको इसको इसके प्रिपलेज़ ग्रेंज ने दूप में डालके जिसे के वह सूप जाए और फिरवार उनको स्टोर करना है किसी कन्टेनर में जहां पर बेसे लुए जाहां पर लाज अमाउंट ओफ ग्रीन्स आर्श टोर इलाज कॉन्ट गूल सीरॉस्टरूस जो नहीं को काफी लाज कंटेनर में स्टोर करना उसको क्या बोलते हैं शीलोस, fruits and vegetables are stored in cold storage, लेकिन जो fruits होते हैं, vegetables होते हैं, उनको हमने store कहां पर करना पड़ता है, cold storage में, जहां पर ठंडा एरिया होता है, जैसे रिफ्रिजरेटर में इस तरीके से करना है, that's all for today, you should find the question answer and book work also, otherwise I will send you, that's all for today.